श्रीमाद भागवतम इसकंद चार अध्याय सोले बंदी जनों द्वारा राजा पृतुर की इस्तुती श्लोक क्रमान का सत्रे शब्द पाठ मात्रिभक्तिही पर इस्त्रीशु पत्याम अर्धह इव आत्मनह प्रजासु पित्रिवत स्निक्थह किंकरह ब्रह्मवादिनाम मात्रिभक्तिव परस्त्रीशु पत्यामर्ध इवात्मनह प्रजासु पित्रिवत स्निक्थह किंकरो ब्रह्मवादिनाम मात्रिभक्तिव परस्त्रीशु पत्यामर्ध इवात्मनह प्रजासु पित्रिवत स्निक्थह किंकरो ब्रह्मवादिनाम मात्रिभक्तिव अपनी माता के समान आदर करने वाला परस्त्रीशु पराई इस्त्री के प्रती पत्याम अपनी पत्ञी को अरधाः आधा इवा शद्रिशु आत्मनह अपने शरीर का अपने शरीर का थै। प्रजासु नागरिकों के प्रती पित्रिवत पिता के समान स्निक्थः स्निही किंकरह दास ब्रह्मवादिनाम श्री भगवान की महिमा का उपदेश करने वाले भक्तों का अनुवादे वन्तात्पर्य द्वारा क्रिश्न कृपा मूर्ती श्री श्री मत अभई चरणार भिंद भक्ति वेदानत स्वामी श्री लप्रभूपाद ये राजा सभी इस्त्रियों को अपनी माता के समान सम्मान देंगे और अपनी पत्नी को अपने शरीर का आधा अंग यानि अरधांगिनी मानेंगे ये अपनी प्रजा के प्रती पिता के समान इसने ही होंगे और अपने आपको श्री भगवान की महिमा का उपदेश करने वाले भक्तों का परम अग्याकारी दास समझेंगे विद्वान मनुश्य अपनी पत्नी के अतरिक्त सभी स्त्रियों को अपनी माता के समान मानता है ये विद्वान पुरुशों के लक्षण है जिनका उल्लेग चानक्य पंडित ने किया है शिक्षा का यही मांदन्ड होना चाहिए शिक्षा का अर्थ मात्र शैक्षणिक उपाधियां प्राप्त करना ही नहीं है मनिश्य को चाहिए कि उसने जो कुछ अपने व्यक्ति का जीवन में सीखा है उसे कारे रूप में परिणत करे विद्वानों के ये लक्षण राजा प्रिथू के जीवन में प्रकट थे राजा होकर भी वे अपने आपको श्री भगवान के भक्तों का दास मानते थे वैदिक शिष्टाचार के अनुसार यदि कोई भक्त राज प्रासाद में जाता तो राजा उसे तुरंत अपना आसन प्रदान करता था ब्रह्मवादी नाम शब्द अत्यंत महत्वपून है ब्रह्मवादी का अर्थ है श्री भगवान का भक्त ब्रह्मव परमात्मा तता श्री भगवान ये परम ब्रह्म के विविद नाम है और परम ब्रह्म तो श्री कृष्ण है इसे श्रीमत भगवत गिता दस बारह में अर्जुन ने स्विकार किया है परम ब्रम्म परम धाम इस प्रकार ब्रम्मवादी नाम शब्द श्री भगवान के भक्तों का सूचक है राजा को चाहिए कि श्री भगवान के भक्तों की सदा सेवा करे और आदर्श राजा को चाहिए कि भक्त के आदेशों के अनुसार अपने कारे का संचालन करे चुकि राजा पिथू ने इस नियम का पारण किया इसलिए उनकी अत्यंत प्रशंसा की जाती है ओम ज्यानति मिरांधस्य ज्यानंजन शलाकया चक्चरुन्मीलितं ये नतस्मै श्रीगुरवे नमहा श्रीचाइतन्यमनो भिष्टं स्थापितं ये नभूतले स्वयं रूपकदामहियं ददाती स्वपधांतिकं वंदेहं श्रीगुरोशितफ्पदकमलं ्श्रीगुरूनवैष्णमाम्ष्च स्वी रूपम साग्रजातं सहगनं रगुनातान वितं तंसजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजन सहितं क्रिष्ण चैतन्यदेवं Shri Radha Krishna Padana Sahagana Lalita Shri Vishakhān Vitaamścha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityānanda Shri Advaitha Gadhadhara Shri Vasadhi Gaura Bhakta Brinda Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 Rāma Hare Rāma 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 Hare Hare मात्री भक्तिफ परस्त्री इशु पत्नियामर्ध इवात्मनह प्रजासु पित्रिवत्स निक्तह किंकरो ब्रह्मवादिनाम तो अन्वय इसका अगर देखें तो परस्त्री इशु मात्री भक्ति ही राजा में अन्यों की जो परस्त्री परस्त्री दोना अर्थ में है अन्यों की जो पत्नियां है ये भी इसकार्थ है और अन्य इस्त्रियां ये भी अर्थ है पर रैस्त्रीशू मात्री भक्ती ही उसमें राजा की मात्री भक्ती होगी वो उनका माता के समान आदर करेंगे फिर पत्नियाम आत्मना अर्धा इवा अपनी पत्नी को अपनी अर्धांगनी आत्मना अपनी अर्धा अर्धांगनी के रूप में अर्धा अपने अर्धा मलब अर्धांगन अर्धांगनी के रूप में देखेंगे फिर प्रजासु पित्रिवत इस्निकदः जो प्रजा होगी उसमें पिता की समान उनसे इस्नेह क करेंगे और ब्रह्मवादी नाम किंकरह जो ब्रह्मवादी हैं श्रप उपाद प्रतात्पर में जो ब्रह्मवादियों में सरुष्रेष्ट ब्रह्मवादी हैं भक्त उनको लेकर के व्याख्या कर रहे हैं कि उनके हमेशा ये दास के रूप में व्यभार करें कि राज़ा जो है उनके दास है ब्रमावादियों के दास है राज़ा तो इस परकार इस श्लोक में अन्य बहुत महत्वपूर्ण गुण एक प्रशासक के दिखाए गए हैं राजा समाने रूप से एक ब्रहांधार्णा जो आज है वो यह है कि राजा लोग बड़े विलासी विलास्पून होते विलासी जीते थे ऐसे एक चित्राज बनाय जाता है ना जब भी बात आती है कि वही वेदिक संस्कृति में कैसे मर्यादाएं थी इस्तरी पुरुश की तो कि जब हम आज का समाज देखते हैं तो उसमें जब आज लिविंग इन रिलेशन्शिप एकसेप्टेबल हो गया है यानि कोई भी वैवाहिक इस्तरी पुरुश अन्या किसी वैवाहिक इस्तरी पुरुश के साथ भी संबन रख सकते हैं तो फिर आज जब बात की आती है कि ये कितना खराब है तो लोग कहते हैं तो वेदिक आपके वेदिक समय में भी तो हम देखते हैं कि राजाओं की कितनी सारी पत्निया होती थी कर तो फिर इस तो पहले से चला रहा है बहुत साई पत्निया होती है तो अभी ग्या दिखा दे तो क्या अंतर है राजाओं की बहुत सारी पत्निया होने में और आजकल के समय के लिविंग इन रिलेशन में सो इसको इन सब चीज़ें को समझने के लिए कुछ बहुत आधारबूत चीजें हैं जिनको समझना आवश्यक होगा क्योंकि वेदिक संस्कृति और आधनिक जिवन शैली इतनी प्रतक है उसकी विचारधारों में प्रतकता है इसलिए उस विचारधारा के आधार पर फिर जो नियम बनते हैं नीतियां बनती हैं या आचरण बनता है उसमें बहुत फरक होता है और जब हम एक दूसरे कंपेर करते हैं यहां यह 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 तो वो कई बार समय में नहीं आता है यह अंतर क्योंकि उसके जो पीछे की मूल समझ है फिलोसफी उसके पीछे की वो अगर हमें नहीं पता है तो हम उस संस्किती के जो नियम है इत्यादी वो क्यों है वो हम समझ नहीं पाते हैं आजकल जो आधुनिक विचार है पास्चत्य विचार वो है कि सभी लोग बहुतिक दश्टी से बहुतिक आध्यात्मिक तो दश्टी है नहीं आधुनिक पास्चत्य जीवन शहलीवर्ण तो सभी लोग जो है समान है यह बहुत ही अंदर हुज गया है क्योंकि काई संसालों सहे इसके इसका इस को फ्रॉपेगेट किया जा रहा है सब समान है सब समान है और उसमें मुख्य जो पार्थक है ट्रडिशनल जो जीवन शैलियां थी वेदिक भी और पाश्चात्य जगत में भी जो उनकी ट्रडिशनल जीवन शैलियां थी वहाँ पर इस तरी पुरुष में भेद जो है वो बहुत ग्रॉस भेद है उसको कैसे खतम करेंगे बायलोजिकली भेद है और साइकोलोजिकल भी भेद है सुभाव में अंतर है मानसिक्ता में अंतर है शरीर में अंतर है सब चीजों में अंतर है इविन पुरुशों के अंदर भी बहुत प्रकार के बेद हैं और सब इस्त्रियों में भी आपस में भी बेद होते हैं अलग अलग प्रकार के लेकिन इस्त्रियों पुरुश में as a class भी भेद है इसत्रियों में और पुरुष में as a class भी भेद है एक वर्ग की दश्टी से भी अलग-लग भेद है प्रकरती भगवान के द्वारा ये भेद है और वो हमारे कर्म फल के अनुसार अंतथा कर्म फल के अनुसार है तो भगवान ने जो पूरी स्रिष्टी बनाई है अलग-अलग यूनिया बनाई है क्यों बनाई है अलग-अलग हमारे कर्म फलो को प्रदान करने के लिए बनाई है उसके पीछे ये reasoning है, logic है क्यों अलग-अलग यूनिया है अलग-अलग है, वाई पार्थक्या पेड़ पोते हैं जानवर हैं, मनुश्या है अंतर है भागवतम में तीसरे स्कंद में जब ये सर्ग और विसर्ग का वर्णन आता है तो उसमें ब्रह्मा जी जो विसर्ग यानि की अलग-लग ग्रहे और अलग-अलग यूनिया बनाते हैं उसका वर्णन आता है तो उसमें आता है की उन्होंने पेड़ पोधे बनाए और उसके संदर में उसका एक उस पुरी क्लास का पेड़ पोधे क्लास का का एक common symptom, common लक्षन दिया है क्या दिया है वो common लक्षन पेड़ पौदों का वो दिया है कि इनकी जो चेतना है वो संकुचित होगी और इसलिए इनको दुख की अनुभूती दुख और सुख की अनुभूती बहुत कम होगी क्योंकि इनकी चेतना बड़ी संकुचित होगी यह उनका एक समाने लक्षन दि लक्षणु दिया है कि इनकी जो चेतना है बुद्धि यह केवल अहार निध्रा भया मैथमा थूंञ तक ही सीमित होगी कि इस कोमन लक्षण दिया है वहाई ऑर मनश्यूं में महाँ पर यह लक्षण दिया है कि इनकी चेतना ये आहा निद्रभाय मैतुन के परे के विशय जो है भगवान ये ये तत्व को समझने की चेश्ठा इनके अंदर होगी तो ऐसे class wise अलग अलग गुण है तो जब ये आरम से ये जो निर्मान हुआ है स्रस्टी हुई है वहाँ पर ये classes हैं निर्मान से हैं वर्ग और उन वर्गों को अलग अलग बनाने के पीछे एक कारण है अलग अलग गुणु वाले हैं अलग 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 वर्ग तभी वो वर्गी कृत हुआ वर्ग बने मतलब उसमें कुछ अंतर है तभी तो वर्ग बनेंगे अगर सब एक ही है तो भी वर्ग क्यों बनेंगे तो वर्ग है मतलब अंतर है और वो अंतर भी आकस्मिक नहीं है अब आजकल समस्या किया है आजकल जो है डार्विनवाद क्या धार पर हमारा समाज आजका चलता है तो वहाँ पर यह सारी जो वेराइटी है अलग-लग यूनिया स्पिसीज जो हम बुलते हैं उसके पीछे जो क कारण है वो कारण क्या बताया गया है survival of the fittest and natural selection struggle for existence और फिर उससे nature ने select किया और इस तरह से तो उसमें वहाँ पर बहुत ही मूल से बाद आ गई कि अल्टिमेटली तो ओरीजिन जो था वो बलकुल वो एक ही वस्तु थी वो क्या ओरिजनल वस्तु थी वो दर्विन ने नहीं बूला लेकिन बाद में की वह कुछ रसायन थे या उसमें कुछ पहला सिंगल सेल वाला था तो एक इधा उतो तो एक ही था ना वह समानता वहीं आगे एक ही था हो तो उसमें कोई वर्ग नहीं थे बाद में वर्ग कैसे बन गए सब यह तो ऐसी प्रकृत मतलब इसमें material forces ने काम किया कोई इसके पीछे किसी व्यक्ति ने काम नहीं किया यह तो material forces है यानि उसके पीछे कोई reasoning नहीं है ऐसा कोई reasoning कि कुछ higher thought physical forces ही काम कर रहे है उस लेवल का reasoning अभी वह survival of the fittest जो बोलते हैं तो उसमें भी बहुत बड़ा प्रश्न है कि della bizjuna कर को चर करने की इठ रहा क्यों होगी क्योंकि इठ रिज्जा की बात मुझे सभाइब करना है बहुति प्रधार्तों के अंदर किसी प्रकार की इच्छा की क्लमणा दंकर नहीं सकते है बहुत ही प्रदात हो क्या पड़िए मैं सर्वाइब करूं के नहीं पड़ूं अभी टेबल है यह टेबल को कुछ होगा मैं रहूं के नहीं रहूं टेबल को ऐसी कुछ अनुभूती या ऐसा कोई विचार हम अपेक्षा कर सकते हैं नहीं तो एनिवे वह भी बड़े प्रश्ण माहा है लेकिन मूलता कि यह सब ऐसे ही वर्गी करन हो गया है इसलिए अगर बहुत तीक पदार्थ सब बहुत तीक जो फोर्सीज हैं अगर वह चेंज हो जाएं या चेंज कर दें तो वह समावना भी है कि दिरे दिरे यह सारी वर्ग ख यूनिफॉर्म कर दें तो यह संभव है कि फिर सबसे फिर दुबारे से एक हो जाएंगी सब तो क्योंकि पूरा जड़वाद है जड़वाद है इसमें कोई भगवान पिच्चर में नहीं है इसलिए यह जो भी वेराइटी है उसके पीछे कोई कारण नहीं है परपस नहीं होगे तो अपने हिसाब से हम इसको चेंज कर सकते हैं जैसा अच्छा हो जैसा हमें लगे अच्छा है ह। को चेंज कर सकते हैं क्योंकि ultimately यह तो जड़पदार्थों की वज़े से ही तो यह सब हुआ है जो भी हुआ है और हम तो अभी बहुत intelligent हैं हम पूरे जड़पदार्थों को समझ रहे हैं भी जड़पदार्थ कैसे काम करते हैं हम सब समझ रहे हैं अपनी अपनी बुद्धी से ह nuevas Master समझपा ils जड़ प्रदात ऊर्षक्ष समझ जाएंगे तब खुल समझ सकते यह एक हमने प्रिमाइस लेकर चलें कि मैन आदमी जो है वो सब कुछ समझ सकता है अपनी बुप्री तो हम पूरी जड़ो प्रकरति को इसके साथ में एक विचार है कि अगर हम प्रकरती को पूरी तरह समझ लेंगे तो उसके अंदर ये बात नहीं थै कि फिरम प्रकरती को अपने हिसाब से बदल भी देंगे तो इसलिए ये वर्गी करण है और हमें अगर लग रहा है था हमें समय में आ रहा है कि वर्गी करण अच्छा नहीं है इससे तो शोशन होता है, इससे समस्या होती है, तो अबर की करनों को स्माफ कर देंगे, तो इसलिए ये डीप में विचार है कि ठीक है, वो पुराने लोग जो थे, वो सोचते थे कोई भगवान है, भगवान ने बनाया, ये स्तुरी पुरुष को बनाया, भगवान ने, ये स हमारे हाथ की चीज है, इसको चाहेंगे, तो ये जो मानसिक्ता डवलप हुई कि अलग-अलग हैं, सब वर्ग अलग-अलग हैं, भगवान ने बनाया, क्योंकि भगवान ही नहीं है, इसलिए वो उनकी सारी जो चीज हैं, वो सब गलत है, जो भी ट्रडिशनल सोसाइटी, ज संदर जो बी चीज सोची जाती थे, वो सब से उल्टा चलना है, तो इसलिए वो सोंचे थे कि Gosh, पुरुष को ट्रडिशनल सोसाइटी में, एक परिवार का हां, रिइडर सुविकार किया गया है, हर एक सोसाइटी हर एक सोसाइटी ट्रडिशनल सोसाइटी के अन्दर हर एक कर नहीं पता मुझे लेकिन जो मेजर सारी सोसाइटी मेजर जो कल्चर सें सिविलिजेशन सें उसके अंदर परिवार का मुखिया उसको पुरुष को माना गया है और इस पकार से परिवार जो हो पुरी यूनिट है पुरुष प्रधान समाज पैट्रियार की पुरुष प्रधान समाज तो अभी ये तो सब वो जो भगवान जो सोचते थे कि भगवान है ये तो उन लोह का विचार है तो ये 맞 तो इसको बदल ना होना यह सब तो दक्या नूसी विचार रहे हैं पुरुष प्रधान समाज अज्ञानता यह कारण था यह सब अज्ञान था उनको वह सोचते कोई भगवान है उसने बनाया इसलिए सब विचार अभी हम क्योंकि प्रगति कर चुके हैं कर रहे हैं अभी और और आगे बहुत जादा कर लेंगे तो उसकी वज़े से यह जितने भी दक्यान उसी विचार हैं समाज के उन सब को हमें बदलना होगा हमें सब के समाज को हमें पूरे समाज को शिक्षा देनी है हमें हमें को सही करना है सब को ठीक करना है क्योंकि लाखों सालों से हम जो है प्रगति करना समझे हम कि नौब ये अभी तक जो भी था वो सब दक्यानुसी था वो सब बदलने की जरूत है इसलिए वो जो पहले का विचार था कि पुरुष एक प्रदानों वही बदलने की जरूत है एक्षुल्य ऐसी कोई चीज़ है नहीं कि यह बड़ा है इसको मुख्या होना चाहिए क्यों सब सब बराबर होने चाहिए सब बराबर है सब बराबर है तो यह विचार इस पकार से वा तो इसलिए अभी धिर धिरे फिर क्या हुआ कि परिवार की जो यू इव जो थी हमारी वह उसकी परिभाशनी पूरी बदढ़ालन लगी है भी हला नो फिर प्रीवार का तो इस्त्री प्रधान बनाओ एक तो यह option है ठीक है या तो यह किसी को प्रधान मत बनाओ है ना है सब समान है ठीक है तो अभी जब सब समान है तो फिर परिणाम क्या है जैसे कि विद्यालने में सब समान है शिक्षक और शिष्य स्टुडेंट टीचर समान है तो फिर वो पढ़ाने वाला क्या हो गया फिर एक फैसिलिटेटर हो गया आज कर शब्द क्या यूज इसकी आता है फैसिलिटेटर क्योंकि समझ के आ गई कि आप कोई इसको सीफ़ेर पॉजिशन मत लो कि आपको इसको सिखाना है आप कि विद्ध यद्याइट करना है कि यह जो ग्ति है शीए अपने आप करता है इसको कुछ फोस्त मत करो कि यह करना यह नहीं करना आजा कुछ मत को फ्री छोड़ो इंडिपेंडेंट है यह आप वो शोशन हो जाएगा इसलिए आप तो बसको एक दृष्टा की तरह से बस फैसिलिटेट करो वो अपने आप जो करने हैं उसे प्रकार से पूरे समाज में ही जो हमारी टैडिशनल साइटी में ज बिच्डा में से प्रवश्टी गष्टी यहां इंपर नीर वरोगए आसरी तो गया पर्मनेंट लएक हिरन नहीं सकते उफ्र बैटकीत À कैसे बन सकता है, अपने बच्चे का पिता बन सकता है, पर पिता का पिता नहीं बन सकता है, पिता जो है, फिक्स होगे हमारा, बच्चे है तो बच्चे रहेंगे हमेशा, तो वहां डेफिनिशन से क्या हो गया, भगवान हो है, जिसने सब को जन्म दिया है, तो फिक्स होगे ह वो हमसे उपर ही हमेशा रहेंगे उसको उन चेल नहीं कर सकते हैं तो अभी जब यह आधनिक विचार दहरा एथीज्म ने जोर पकड़ा कि भगवान वगारा कुछ नहीं है तो वहां से यह चीजी खतम हुए हाईरार्की क्या है कुछ हाईर्की नहीं है तो समाज क्या हो गया इगैलिटेरियन सोसाइटी आज का जो विचार है वो यह वाला और वटिकल नहीं है होडिजॉंटल है ट्रेडिशन सोसाइटी में अंड़स्टेंडिंग है वर्टिकल हाईरार्कल सबसे उपर भगवान उसके नीचे कौन उसके नीचे कौन तो यह समझ थी कि समाज धंग स से कैसे चलेगा इस hierarchy के अनुसार यदि हम कारे करेंगे तो समाज अच्छे चलेगा यह understanding थी ठीक है तो भगवान है सबसे उपर उनकी बात माननी है जो समाज के लीडर्स है राजा ब्राह्मन और फिर अन्य जो लोग हैं उन्हें उनकी बात माननी है और उससे उनका भला होगा क्योंकि सबके अलग-अलग इस तर है भगवान सबसे उपर है हम सबसे नीच है तो यह hierarchy में काम करेंगे तो सबका भला होगा everybody get connected सब भगवान से connected हो गए by hierarchy सबके अलग-अलग इस तर है फिर भी सब connected हो गए तो यह understanding है विदिक सोसाइटी में इससे सबका उत्थान होगा ठ ठीक है अभी इसके विपरी जो पास्चात्ते विचार धार आई उसमें यह वर्टिकल खतम हो करके यह ऐसे हो गया egalitarian क्योंकि भगवान उपर से खतम हो गए गला कार दिया no god god is dead ठीक है तो यह वर्टिकल जो हो ऐसे हो गया समाज अभी ठीक है सब बराबर समाज का portion कैसे होगा वर्टिकल सोसाइटी में absolute rules है भगवान ने जो दिया है इसलिए शास्त आगे मनुसमित आगई जो उनका वचन है वही सत्य है वही अमें पालंग करना है ठीक है अभी जब horizontal society हो गई तो इसमें क्या होगा democracy आगई कोई absolute नहीं है वर्टिकल नहीं है democracy आप देखें कैसे कैसे यह सारी चीजों का एक basic atheism से हर चीज कैसे connected है तो democracy आगई क्योंकि कोई वर्टिकल नहीं है हम सब लोग मिल करके हमें जो लएगा अच्छा उसे हम अच्छा मानेंगे सुईकार करेंगे वो नियम बनेंगे तो horizontal उसके अंदर democratic system काम करता है तो अभी उसी democracy के अंदर और secularism के अंदर secularism मतलब निरीश्वरवादी जो विचारदारा है secularism क्योंकि वो वर्टिकल के विरुद्ध है secularism यह horizontal system वाली है secularism तो अभी हर चीज जो भी traditional society की हर चीज के उपर प्रशन उड़ गया हर चीज के उपर तो उसके अंदर ये भी आता है patriarchal society तो वेदिक society में था कि जो पुरुष है और जो इस्त्री है बहुती दश्टी से दोनों के अंदर भेध है और वो कर्म के फल के अनुसार है तो यूनियों में भी करम के फल कर्म के नुसार यूंया थि इसलिए मनुष्य को पर ईयोनी जिए ऊच्छ माणा गया अजू कर्हाने हैं जो को घालते हैं तो क्यों बराबर हैं सब लेकिन जिसकी लाठी उसकी भैस बराबर हैं पर फिर जिसकी आदा शक्ति वो उसको खा सकता है वो एक्सप्रेटिशन नहीं करना जाएगा तो पुरुष जो है वेदिक संस्क्रती में पुरुष और इस्त्रिया उनके वो भी कर्म फल के अनुसार एक अलग वर्गी करन है इसलिए अब ये बात बहुत ही सम्वेदन शील है लेकिन शास्त्रों के अनुसार जो है वो चीज को बताया जा रहा है तो शास्त्रों में जैसे भगवगीता में देखें तो वहां पर बताया है कि इस्त्रियो वैश्य सथाशूद्रा स्थेपि यान्ती परांगतिम मामी पार्थभ व्यपाशृत्या ये पिश्युफ पापयोन यहाँ इनको पापयोन यहाँ पापयोनिया इस्त्री वैश्य शूद्र केवल इस्त्रिया नहीं है उसमें शूद्र और वैश्य भी है पुर्शों के भी वर्ग हैं दो उनको भी पाप योनिक आ गया है तो पूरी वेदिक संस्कति में अंडरस्टेंडिंग ये है कि हमारा जो शरीर मिलता है हमें जो योनी मिलती है वो हमारे कर्मफल के अंसार है और ये निम्न योनिया ये पाप कर्म करने के कारण ये योनिया प्राप्त होती है लेकिन शास्त्रों में क्योंकि जीव तो नित्य है इसलिए कितना भी कोई पाप जन्म क्यों न हुआ हो लेकिन सब को रेक्टिफिकेशन का शुद्धी करण का मार्ग सब के लिए खुला हुआ है जबकि जो क्रिश्चिन आइडिया है पास्चात्य जगत में जो रिलीजन प्रॉमिनेंट हुए पिछले 2000 सालों में वो क्रिश्चियनिटी और इसलाम हुए उन दोनों में विचारदार यह है कि यह जो जीवन है इसी में ही डिसिजन होगा और हमेशा पर्मेनेंट ली हो जाएगा या तो स्वर्ग या तो नर्क तो अभी उस दश्टी से जो रिलीजन है उसको यह हो गया कि भाई तुम किसी को पाप यह नहीं घोशित कर दो या तुम फिक्स कर यह हो गया कि यह तो इसा है और फिर इसका कोई चांस ही नहीं है तो पुरा बहुत डेंजरस फिलोसफी है लेकिन वेदिक संस्कति जो है वेदिक फिलोसफी जो है वो तो उनको सुविकार करनी नहीं है क्योंकि वो तो नौट वर्थ कंसिडरींग बिकास इपिस नॉट कमिंग फ्रों वाइट तो उसको तो चूना ही नहीं है तो इसलिए भी फिर उसके विरोध में जो पुरा सेक्योलिरिज्म डवलब हुआ पाश्चात्य विचार यह जो आधुनिक विचार डवलब हुआ तो वहां पर फिर यह आया कि यह तो धर्म के अंदर की पूरी अंडेस्टेंडिंग सब वेकार है इसलिए यह सब जो है इस अध्यात्मिक और भौतिक दोनों में वहां पर अंतर किया गया है जबकि अन्या जो फिलास्टीय उसके अंदर इस्पिरिट की कोई प्रॉपर अंडेस्टेंडिंग है नहीं इसलिए वो जो एथीज्म है उसका कोई प्रॉपर इतना उत्तर भी वहां पर नहीं मिलता है क्योंकि वहां पर आध्यात्मिक्ता डवलप नहीं है वो जो थियोलोजी है वो जो थियोलोजी है वो बहुत ही प्रिमिटिव लेवल पर है इसलिए जो एथीज्म के जो प्रश् उसमें हमें बहुत ही एक सभी चीज़ का इस पष्ट लॉजिकल उत्तर प्राप्त होता है तो कर्म फ़ल के कारण कारण पर्टिकलर यूनिय मिलती है तो पाप के करण क्यों मिलती है वो चेतना में उत्रे ही भगवान से दूर है कि पुन्य और कि परिभाशा क्या है उसका क्राइटीरिया क्या है भगवान में कुछ एक्टिवीटी स्कू शास्तर में उल्लेकित किया यह पाप हैं और कुछको पुन्य क्यों पूरि ने लिए वागवान के दौधे बनाया गया है और बर इस आधार के बनाया गया कि कैसे हैं पर जो जी में वोग करने के लिए उनकर चाहें पूरी भी हो और दूसी तरफ उनका शुद्धी opening पूर्फारे लिए और ये बहुत सोबावी चीजा कि जब भगवान हमारे ओर जिन है जितना हम भगवान से के विरुद्ध होंगे उतना हम कष्ट भोगेंगे यह सिंपल चीज अक्रों कि निए और हमारे origin है पिता है हम अगर उनके व्रुद्ध जाएंगे तो हम कश्टी अंभव करें क्योंकि वो हमारी सम्वैधानिक इस्तिति के विरुद्ध है मचली पानी में रहने वाली है उसका वो सम्वैधानिक इस्तिति है अगर वो पानी से दूर जाएगी तो वो कश्ट में रहेगी ही रहेगी वो सम्वेधानिक गुण की वज़े से तो उसी प्रकार से जीव-जीव है उसका एक विधान है उसकी existence उसकी constitutional position की वज़े से एक विधान है वो विधान है कि अगर हम भगवान का विद्रो करेंगे उनसे दूर जाएंगे तो हम दूखी रहेंगे तो इसलिए पाप पाप दूर जा रहें तो दूर जा रहें तो कष्ट की स्थिति ही होगी और दूसी तरफ कष्ट की स्थिति होगे दूसी तरफ जितना हम पाप कर रहे हैं मतलब यह जो इच्छा है कि मुझे भगवान से दूर जाना है वो उतनी और प्रबल होगी तो पाप करने से हमारी जो इच अलग हो रहा है यानि पुन्यात्मा मन रहा है वह उतना ही भगवान की भक्ति में द्रड़ होता जाता है तो यह इस प्रकार से असव्रफ श्रफ रीश निरा धमान क्या है श्राम एजसम अशुभाम आसुरिश्वेव युनिश्व तो जो पाप कर्म करते हैं मैं उनको अपने से से ऐसी योनिया प्राप्त होती हैं जिन में भगवान की को समझने की शक्ति कम होती है इसलिए जो जानवरों की योनिया प्राप्त होती है वो घोर पाप करने से जानवरों की योनिया प्राप्त होती है जानवरी की योनिया प्राप्त करने से भगवान को समझना कोई भी मनुष्य के कंपरिजन में बहुत बड़ा अंतर है उसी प्रिंसिपल के आधार पर मनुष्य के अंदर भी पाप और कुन्या करने से उनको मनुष्य के अंदर भी कौनसी प्रकार की कवर्ग मिलेगा वो भी उसी प्रकार पर निश्बर होता है प्रिंसिपल एकी है दोनों का तो इसलिए इस्त्री वैश्य शुद्र वो समाने तया प्रकृति के निम्न गुणों के द्वारा संचालित होते हैं तो निम्न गुण जो हैं हमेशा भगवान से दूर ले जाने हैं काम करते हैं वो पाप की तरफ प्रेरित करते हैं तमम जो प्रिंसिपल मनिश्यों में लिए तो मनिश् ani के जो वर्ग हैं एक वर्ग एक तो है इस्त्री और एक पुरुष और फे पुरुष के अंदर भी ब्रामपन, चहतर वहिश्य, शुदु तो यह जो है यह भी सब गुंँ से ही अलग-अलग वर्गी करनव बन रहा है और यह गुम यह वर्गी करण क्यों हो तो अगर हम पुन्य करेंगे, पुन्य करेंगे मतलब क्या होता है, सत्वकुन में कारे करेंगे, उर्दुम गच्छनती सत्वस्था, अगर हम सत्वकुन में काम करते हैं, तो उसका परिणाम क्या होता है, हमें फर्दर और सत्वकुन में ही कारे करने की फैसलिटी प्राथ होत प्रत करते हैं तो हमें निम्न योनियındaki होती है जहां पर तमोगुन रजोगुन की प्रदानता है तो इसीलिए शुद्र वहिष्य स्तरी वह जो है इसपकार से पाप योनिया का आगया है क्योंकि वो उसके परिणाम है, यानि कि उन योनियों में भगवान को समझने की शक्ति, शास्त्रों को समझने की शक्ति कम होगी, इन जनल, ठीक है, लेकिन उद्धार सबका होना है, तो कर दिया, आपने पाप किये तो आप भगवान से दूरा है जाते हैं, ठीक है, आप ऐसी योनियों में आजाओ, लेकिन अभी उद्धार भी करना है, तो इसलिए उद्धार करने के लिए हमेशा क्या चाहिए, शर्णागती, उद्धार करने का प्रिंसिपल क्या है, शर्णागती, अगर हम अपने से उच्च चेतना वाले लोगों को शर्णागत होंगे, तो हम अपनी कोई भी इस्तिती से किराट हुणांद्र पुलिंद पुक कशा कोई भी इस्तिती से व्यक्ति भगवान की शरण ले करके उठ सकता है उद्धार कर सकता है तो इसलिए पूरी सोसाइटी जो डिजाइन है वेदिक संस्कृति में वो इस प्रिंसीपल के उपर है कि जो बरैार की में सब लोग किनेटेड़ हैं सबसे ऊपर भगवान से बागवान की सबसे जधा जो शरण लिए हुए हैं वो ब्रामन वर्ग है जो फिर शत्रियें वो ब्राह्मनों की शरण कर रहे हैं ब्राह्मनों का मतलब यह है ब्राह्मन मतलब वो जो पूरी तरह से भगवान की शरण लिये हुए उसी को ब्राह्मन कहते हैं ब्राह्मन मतलब भगवान का मुख जो शर्णागती कारण भगवान के हिदय को जानते हैं जो भगवान के से कन एसलिए वह भगवान के अनुसार माजदर्शन दे सकते हैं है और ऐसा क्यों हुआ है क्योंकि उनके कर्म फाल के कान जो शुद्धी हुए इसकी वज़ाय से उनको ऐसा प्राप्त हुआ है इसलिए पूरा समाज जो है पूरे समाज के गुरु ब्राह्मन ओते हैं तो पूरे समाज का उत्थान कैसे होगा यदि बाकी सारे वर्ण जो है वो ब्रामण उसके बाद फिर शत्री आते हैं फिर वैश्य शुद्र तो इसलिए आप देखिए शत्रियों का वर्णन आएगा जैसे यहां रहा है ब्रह्मवादिनाम किंकर रहा है वो भी तो किंकर है स्थ्रेट होGS होना तो मनिशर्थ समाज में सबयाब के लिए है जब प्रसक् Yvr perfect अलगलग वर्ण उत्पन हुए जब मिराथ रूप तो जब शुद्रू का वर्णन आता कि शुद्र वर्ण का दिर्मान तो उसससे पहले ब्रावन काया है प्रा漠 की स्थь से पहले इस वर्ण से क्या कारे सिद्ध होता है इसका उल्ले किया गया है और इस कारे के लिए जो अधिश्ठाता थे ब्रामन थे उनका उद्धाय हुआ यह आता है तो वहाँ पर आता है समाज के गुरू जब ब्रामनों का वर्ण आता है समाज के गुरू ये गुरु होने का जो फंक्षन है सबको माधदर्शन देने का जो फंक्षन है वो है ब्रामन का फंक्षन ठीक है शत्रिय का जब वर्णन आता है तो वहां क्या आता है सभी वर्णों की रक्षा ये गुण है ये प्रिंसिपल है वैष्यों का आता है तो aren't a ज़बन का निर्वाहा करना ये गुण वैश्यों इस गुण के लिए मेशे उत्पन और जब शुद्रों की उत्पति की बात निक लुख कौन से कुण की बात आति है इसे सब की सेवा सब की सेवा तो उनका कार्य हो गया पर उससे समाज की कौन सी आवशक्ता पूरी हुई रक्षण की आवशक्ता पूरी हुई शत्रियों से मार्दर्शन की आवशक्ता पूरी हुई ब्रामनों से निर्वाहा, शरीर के निर्वाहाश की आवशक्ता पूरी हुई वैश्यों से समाच्छी कौनसी आवशक्ता पुरी हुई शुद्रों से सबॉर्डिनेशन सबोर्डिनेशन तो ठिक वहां चब्दद आया है कुंध शुंषा धर्म सिद्धाय भूट वचारर वचार निया बात है छुु शुशा धर्म सिद्धाय यह फंक्शन है यह डॉलप हुआ शुशा शुआ वा्रूडिनेशन सेवा किस लिए धर्मसिद्धाय की की सिद्धी के लिए तो वहां पर बताया है कि यह जो फंक्षन है यह एक्चुली सभी वर्वनों का कॉमन फंक्षन है कि शुशा जो है वो कॉमन टू एवर्यमन है इसलिए स्वेश्वे कर्मन्य अभिरता समसिध्धिम लबते नरा या यतफ प्रवर्तिर भूता नाम येन सर मिदम तताहा स्वा करमना तम अभ्यर्चा सिद्धिम विंदती मानवा जो भगवान है उनकी सेवा करके सब वर्ण पूर्णता हासिल करते हैं तो यह शुशूशा है यह कॉमन है इसलिए सारे वर्ण जो है शुशूशा कर रहे हैं लेकिन जो ब्राह्मन छत्रिया वहिश्य कैसे और यह जो वो वो अपने सारे कारें को भगवान को अर्पित करते हैं डिरेक्ली इस तरह से वह शुशूशूटा कर रहे हैं धर्म सिद्धी के लिए वह यह कारे करते हैं इसे धर्म सुनिष्चिताम पूंसा विश्वक्सेन कथासुया नौत पादये यदिरतिम श्रम जो वर्ण का कारता है लेकिन भगवान को अर्पित नहीं करता है तो वह उसी पकार से वर्णा श्रमा चार युटा पुरुशेन परप्पुमान विश्नु अराध्यते पंथा नान्यत ततोश कारणम यह सब चीज वह बताती है तो धर्म की सिद्धी किसमे है भगवान की सेव में वही चीज जर्म की सिद्धी सभी वर्णों के लिए है अभी जो शुद्र है उनकी चेतना तमोगुण में होने कारण वो डिरेटली भगवान से वो कनेक्शन वो दूर है चेतना की दर्ष्टिस इसलिए वो जो यह अन्यवर्ण है इनकी सेवा के द्वारा वो भगवान की सिवा करते हैं इसलिए शुद्र के पराशार इसमृति में बताया है कि तमूगुण होने से एक शुद्र के अंदर सुभाविक रूप से काम करोद लोग मोहम्मध मसर यह ज्यादा होने की संभावना है क्योंकि तमूगुण प्रभावित है ज्यादा इसलिए उनके तीन वगणों में है तो यह पॉइंट है कि फ़ंक्शन है कि अपनी शुद्धी के लिए वो सेवा करते हैं अपनी शुद्धी के लिए तो यह जो प्रिंसिपल है सेवा शुशूशा यह वेधिक संस्क्रति का धर्म की सिद्धी के लिए एक common principle है धर्मसिध्ध है ठीक है तो कोई भी व्यक्ति अपना उधार करना चाहता है उसे अपने से जो उच्छे हैं उनकी शुशूशा करनी होगी शर्णागती के अंदर शुशूशा उसका involved factor है तो उसी पकार से अभी इस्त्री जो है उनका उधार कैसे होगा उनको भी शुशूशा करनी होगी हर व्यक्ति को शुशूशा करनी है चाहे ब्रामनों चाहे कुछ भी हो सब connected है ultimately शुशूशा के दौरा भगवान से लेकिन step by step सीदे भगवान की शुशूशा करना सब के लिए संभव नहीं है इसलिए उनके लिए आप चैन में अटेच हो ज अगर ट्रेन है इंजिन है चाहे इंजिन के पीछे पहला डबाया चाहे उस ट्रेन का अंतिम डबाया कोई फरक पड़ता है हम सोचते हैं बैठते बैठते नहीं हम तो ट्रेन इंजन के पीछवाल डबवे में बैठेंगे हम लास्ट डबवे में नहीं बैठेंगे अला सोच आपका कर्मफल के अनुसार, आपका कोई भी शरीर है, कोई भी आपकी यूनी है, अगर आप connected हैं, आप अगर train के अंदर आप connected हैं इंजिन से, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो इस प्रकार से अभी इस्त्रियों का जो उद्धार है, तो इस्त्रियां जो हैं एक तो कर्म करने की वृत्ति अधिक है, समाने तया, और शारिरिक बल भी कम है, तो उनको शारिरिक सन्रक्षन चाहिए, और ये जो भोग वृत्ति है, ये नियमन उनकी हो सके, इसके लिए कुछ विवस्ता होने चाहिए, इसलिए शास्त्रों में इस्त्रियों के लिए जो कारे बताए गये हैं, वो पति वरता हो करके अपने पती की सेवा करना, पती उनका स्वामी होता है, इसलिए उनके जो उद्धार का तरीका है, वो है पती की सेवा, पती इसलिए उनके लिए गुरु होता है, यहां से उनका कनेक्शन होता है, भगवान से, और जो पती है, वो फिर ब्रा प्रामणों की सेवा में रत रहेंगे, अब्रामण भगवान की सेवा करेंगे, इस तरह से सभी इस्त्रियां गनेक्टेड होई, तो इसलिए इसलिए एक परिवार के अंदर ये आया कि जो एक परिवार यूनिट है उसका जो नेत्रित्व करना चाहिए वो पुरुष को करना पती गुरु वो लिडिंग प्रों लेना चाहिए, कben 59 जो क फ्रोड़ के दूरा वो शरेर और वो इस परकार की पुरी युजना है, तो जब अभी सेवक और सामी की बात आती है, तो सेवक के बहुत सारे स्वामी हो सकते हैं गया, एक सेवक के बहुत सारे स्वामी हो सकते है अगर बहुत सारे स्वामी होंगे तो वो सेवाचेज़ नहीं कर पाएगा उसका तो फोकस चाहिए ना ऐसे कृष्ण माम एकम शर्णम रजा भगवान हमारे स्वामी है फोकस सेवक के लिए कि हमेशा बैस्ट क्या है फोकस ऑन वन फिक्स्ट क्योंकि उसके पूरी उसी के लिए पूरा जीवन उसको दाना है तो इसलिए वह तो सेवा भवना उसको प्रसंद करने के वहाँ पर स्वामी एक होना चाहिए सेवक का ठीक है स्वामी के बहुत सारे सेवक हो सकते हैं कि अगर जादा लोग को संदक्षन प्रदान कर सकता है तो जादा हो सकते हैं स्वामी तो संदक्षन देने वाला है ठीक है तो स्वामी के अनेक सेवक हो सकते हैं सेवक का एक ही स्वामी होना चाहिए ठीक है तो अभी ही पती-पत्नी के समवन्हें जो वेदिक संस्कती है उसके अंदर इस्त्री जो है वो सेवी का है और जो पती है वो गुरू है वो स्वामी का रोल प्ले कर रहा है उसका उद्हार करने के लिए उसको भगवान की सेव में न्यूजित करने के Lie 서울ो法 दाने सभी तरीके से ठीक है तो इसलिए वेडिक संस्क्रति में एक पूरुश की अनेक पत्नियां उसकती हैं लेकिन एक पत्नी के कई पूरुश नहीं हो सकते हैं कई वा लोग बुलते हैं अगर पहले जमाने में कई सारे पती हो सकते तो फिर पत्नी को भी फ्रीडम होने चाहिए कई सारे पती चलने के लेकिन वो पूरी जो बेसिक अंडरस्टेंडिंग है उसको समझेंगे तो समय में आए कि ये पॉसिबल नहीं है नहीं होना चाहिए क्योंकि इस्त्री को उसको अपने पती की गुरू के रूप में सेवा करनी है इसलिए उसको एक निष्ट होना है वहाँ पर और जो पुरुश है अगर वो कई इस्त्रीयों को संद्रक्षन प्रदान कर सकता है आध्यात्मिक बहुतिक सभी प्रकार से तो वो उसे करें और अगर इस्त्री जो है वो सही भावना में अपने पती को समझ रही है तो अगर एक पती कई इस्त्रीयों को संद्रक्षन प्रदान कर रहा है तो उस इस्त्री को उससे परिशाई नहीं होई अगर वार हम देखते हैं कि eestra होति है सबत्नीयों में तो वो जो इश्या है उसका कारण है कि वो सही अंडरस्टैनिंग हो पती को नहीं ले रहे हैं पती को पूरी अपने सौमी की तरह से वो नहीं ले रहे हैं इसलिए आप एस्में इर्षया है जैसे भक्तों के बीच में भी, हम ऐसा नहीं, भगवान आपका मैं केवल भक्त हूं बस और किसी को आप भक्त के रूप में सुईकामत कीजिएगा, जितने जादा भगवान के भक्त हैं, इतने भगवान प्रसंद हो रहे हैं, क्योंकि स्वामी मतलब उसको प्रसंद करना है, स इसलिए यहां पर आया मात्री भक्ती ही पर इसलिए जो भी इस्त्री अगर किसी एक इस्त्री कहीं पर किसी पुरुष के साथ हो गई, तो that's all, उसका पूरे समाज में यह अंडरस्टेंडिंग है, she is already sheltered, एक उसका पुरुष है, इसलिए एक विवाहिता इस्त्री को उसके सब के ड्रेस कोड अलग-लग होते हैं, उसका पूरा, कि यह विवाहिता है, उसके बहुत वेदिक संस्कती में सब सिंदूर और मांग, और सब बहुत तार एक लक्षन है, जिससे कोई भी पूरुष देख पाए कि यह विवाहिता इस्त्री है, इसका एक संरक्षन करता है, इसका पूरुष है, तो इससे पूरे समाज के अंदर एक सब को संरक्षन ही प्राप्थ हो गया, और वो रेस्टिट करने से, जो काम वासना है, उसको अनावश्यक बल भी ने मिला, काम वासना इस बहुती जगत में हम हैं तो रहती है, उसको भी कंट्रोल करना है, और सब का उधार भी होना है, इसलिए यह सारे जो नियम जो स्वेदिक संसकती में है, यह सब को बेस्ट पॉसिबल तरीके समाविश करते हैं, इसमें साइकोलोजी भी इंक्लूडीड है, पूरुष्की और इस्तिरी की, तो पूरुष्के अंदर वो साइकोलोजी है, शेल्टर देने की, जैसा शत्रे का सुभाव होता है न, ईश्वरा भावा, यह पूरुष्के अंदर भी सुभाव होता है, जब तक उसको, जबरदस्ती उसका, कुछ उम्मर नहीं निकाला जाए, जो आजकल प्रयास किया जा रहा है, इसलिए जब आजकल प्रयास किया जा रहा है, कि भई नहीं नहीं, तुम पूरुष्पश्परदान कोई नहीं है, हम सब ब्राबर हम भी जॉब करेंगे, तो फेर अभी पुरुष्ट जो हैं वह सब, निठल्डले ने, क्योंकि उनको मोटीवेशन नहीं है। तो इसलिए और आपकी साइकॉलोजि, जो साइकॉलोजिकल फ्रेइम। उनका conditioning है उसके ये विरुद्ध है जो आज modern उसमें हो रहा है तो उसकी वज़े से ये एक imbalance है इस्त्रियों के लिए पुरूशों के लिए imbalance है और इसके दुष परिणाम देख रहे हैं तो कमिंग बैक तो दिस पॉइंट कि ये मात्री भक्तुप पर इस्त्री इशू इसलिए होता था और हर इस्त्री को माता के समांग देखना वो क्या है इस्त्री का जो function है society के अंदर भगवाण के द्वाया बहुत सारे function हैं लेकिन जो सबसे central function है वो उसका है माता का होना इसलिए हमारी संस्कती में कोई भी कन्या होगी चोटी भी होगी जनली भी है उसको भी मा कह करके बिलाने की प्रथा है चोटी लड़की को भी मा मया इविन पिता भी मा कहके बिलाता है क्योंकि उसका function as a mother is she's a mother in the society she is a mother किसी ना किसी की माँ वो होगी she is a mother उसका जो फंक्शन है mother है इसलिए every woman in that sense is addressed in that way mother यह society के अंदर वो जो इस्त्री का जो अभी आजकल के उसमें इस्त्रिया जो है वो मात्रित्यों के भावसिंगो घ्रना होने लगे हमें माता क्यों भायता है और हमें बच्चे पैदा ये क्या हम क्या ये ही गाम हमारा हूं कि उनको उसे मतलब कितना अस्वभाविक चीज हो गई है कि जहाँ पर एक इस्त्री की पूरी उसका रोल ही उसका माँ होना है उसको आज इतना क्रत्रिम तरीके से पर केरियर में उनको ये बाधानुबार मोती है मानना उनको लगता है ये सलोस stal नहीं कि मानना भी है ये टृदिश्नल रोल है ये तो सब जो सिंधोय कि माननुब्स ञा कम्पनी का CEO रहना is what we want, मा बनना वो पुराएं जमाने की इस्त्रियां ऐसा बनना चाहते थे, हम ऐसा नहीं बनना चाहते, something like that, तो यह सब अस्वभाविक चीजें होने से, और वो psychologically बहुत गलत है, एक इस्त्री के लिए, वो अगर वो इस पकार से संतान नहीं है, तो बहुत psychologically चैलेंज है, क्योंकि उसके सुभाव में, और वो बहुत जरूरी है, तो यह अगर इस psychology के अगर नहीं होगा, तो क्यों कोई इस्त्री बच्चे को जन देना चाहेगी, वो जो ममता है, वो ही तो उसको help करती है, कि यह सब कष्ट होने के बादूर भी वो बच्चे को नरिश करती है, तो आप उसके अंदर से यह भावने हटा रहे हैं, ममता की, उसका पुरा उसका value system अलग कर रहे हैं, तो फिर इस्त्री के अंदर बच्चे को जन देने की इच्छा क्यों होगी, तो यह सब जी connected है, तो मात्रिवत पर इस्त्री शुग, ठीक है, अभी आगे तो, मेभी कल हम इस पर continue कर सकते हैं, अभी और काफी जीर रहेगे, यह तो आ क्यों हिए तो फिर फिर इस्त्री को इस्त्री को इस पर. उप की परविटी रहा हुटी है। इसमें इन नवे भरती एक और हाय होता है आपके एक सनस्ता में जहां आपसब भरत देजिएशन वाष्य शूदर उस स्थरी ते साथ एक और देजिएशन हमार कैदा नहीं चल रहा कि हम सब भरत रहा है कि यह संध्य सब्राइब me तो प्रशने के जो वैश्य शूद्र के रहे हैं भकतों में तो हम जब्रसे जभर किरने हैं जन्म से बात किरें खुररह कि फिर इस्तरी में किस्टी चुल कि या जन्म से तो जो वैश्य शुद्र हैं उसमें भी तो जन्म से बहुत सारे गुण आती हैं जन्म से गुण आती ही हैं हमारे दैवी गुणों से आप अभी जात आपके जन्म के साथ दैवी गुणा है आपके जन्म के साथ आसुरी गुणा है ठीक है अभी फिर तो इसलिए जन्म से गुण तो होते हैं अभी आजकल वो जो जन्म से गुण है वो पिता के द्वारा पिता के उससे connected नहीं रहे गए इसलिए किसी का जन्म किस परिवार में हुआ उससे वो निलान करना मुश्किल हो गया है जब संस्कार पालान होते हैं वेदिक संस्कति में तो पिता को देख करके पुत्र क्या होगा उसका अनुमान लगाना सरल था तो जन्म से तो गुण है सबके कोई clean slate नहीं है जन्म के टाइम पर सबके गुण से आ रहा है तो किसी के जन्म से वहिष्या के गुण होंगे इसलिए वेधिक संसकतिमी किया जिसके जन्म से जो गुण है उसको उसी प्रकार परिश्कित करके उसको वह कार को भगवान की स्यमी लगाने दीजी लेकिन अभी वह पता कैसे चलेगा कि जन्म से कौन से को हैं तो इस तरी और पुरुष में वह आसान है क्योंकि वहाँ पर ग्रॉस डिफ्रेंस है वह केवल सुक्ष्म चीज़ नहीं वहाँ पर ग्रॉस चीज़ें तो लिंग अलग है इसलिए वहाँ पर हो गया और इसलिए फ हुआ उनके गुण उनकी साइकोलॉजी सब उसी लिंग के अनुसार चलती है वह उसके अनुसार चलती है उसके अंदर अभी अलग है डिफरेंस होगे बट ब्रॉड ली एक वर्ग की तरह से उनके ब्रॉड कैटेगरी के गुण उनके निश्चित हो गया पर इसलिए जादा कम किस चीज़ का जादा कम उनको उनको जो पहचानना है वहाँ पर वो केवल उनके गुन और कर्म से पहचानना है इस्तियों पुरुष का भेज जो है लिंग से भेज है वेट करने के जो पैरामीटर से उसमें अंतर है ना इस तरियों पुरुष में लिंग भेद भी नहीं है उसमें गुण और करम का वेद है अब जन्सें तो गुण में पाए है हां लोग पाए हां हां तो किसी का शादिक परावड पालद हो गया है हां अच्छा तो अभी भक्त होने से क्या फर्क पड़ेगा क्या उसका इंटरेक्शन कैसे होगा यह पूछ रहे ना तो अभी जब हम भक्ती करते हैं भक्ती जो है वो आत्मा के उठ्थान के लिए होती है आत्मा को फ्री करती है उसके प्रभाव से मोड्स के प्रभाव से जो शरीर का शरीर जो है जो मोड्स से चल रहा है आत्मा उसके अंदर बंधी हुए तो बेसिकली क्या हो रहा है आत्मा है और शरीर है यह दोनों आपसमें इंट्रेट कर रहे हैं कैसे इंट्रेट कर रहे हैं जो शरीर क को एक पर्टिकुलर प्रकाश ज्यादा कवर कर रहे हैं बता है ना भगवगी ताम बड़ी कवरीं होती है स्ट्रॉंग कवरीं होती है सट्वगुन अगर आत्मा का अध्यात्मिक विकास होता है तो गुणों को प्रभावित करता है ठीक है अध्यात्मिक प्रगति से वो गुण जो है नाश होते हैं एक इस तरह ऐसा भी आता है जिसको बोलते हैं जीवन मुक्त तवस्था जिसमें आत्मा मुक्त हो चुकी है भले ही वो इस शेल के अंदर है शरी के अंदर है लेकिन अभी वो गुण उसको प्रभावित नहीं कर पा रहे हैं इसको जीवन मुक्त तवस्था कहते हैं टिक हां ठों यह है यहां तक आना है जीव को तो अभी ही यह जो पूरा एल्टिमेटली आत्मा को फ्री होना है मोड से यह हमारा लक्ष किली दो प्रकार से कार् makeup कर लोकिंग दोना आपस में encouraged कर रहे हैं एक मूर्स को मोडिफाई करके help करना है आत्मा को covering को कम करना है और एक है आत्मा का जो सुभाविक शक्ति है जो उसकी सुतंदिछा शक्ति है उसका दुरूपयोग जो कर रही है आत्मा उसको ठीक करना है ठीक है उसकी वजह से फिर मोट्स कम होंगी तो दोनों लेवल पर काम हो रहा है तो जो काम हो रहा है उस भक्ति जीवन में उसमें दोनों लेवल पर काम करते हैं शरी के स्थर पर भी काम करते हैं इसमें करते हैं तो जो शरी के स्थर पर सब कारें हो रहा है वह बेसिकली वर्णाश्रम सिस्टम के द्वारा कारे हो रहा है क्योंकि वर्णाश्रम में क्या होता सतोगुन को बढ़ा दा है तो वह काम शरीर के स्थर पर हो रहा है शुद्धी का और जो शवन कीर्थन विदी है वह डिरेक्टली किस स्थर पर काम कर रही है वह यह आत्मा के स्थर पर काम कर रहा है तो दोनों स्थर पर पैरलरी काम हो रहा है तो अभी शवन कीर्थन की आगना है वो बहुत तेजी से जग सकता है। लेकिन यह जो शरीर का जो बंदान है shot मोर्णि जो प्रारब्थ से मिली है मोर्णि जो शरी मिला है तो जब तक यह शरीर जो मिला है उसके उसको चेंज करना इतना आसां नहीं होता है, वो जो मिल गया है, जो प्रारब्द कर्मफल है, इसलिए जो अप्रारब्द कर्मफल है, जो भविश्य में आएंगे, वो जल्दी चेंज हो जाते हैं, तो भक्ति के प्रभाव से, वो जो आने वाले जीवन में जो प्रभाव होने वाले वो पहले कटते हैं, प भक्ति में पूरी प्रगति करने पर भी वो परोग शुप से भगवान के आयोजन से वो शरीर जब तक है तब तक पूरो शरीर तो गुणों से बनाए इससे पूरो तो रहें गई आत्मा पूरी तरह से फ्री हो गई है इसको जिवन मुक्त कहते हैं भक्ति के एडवांस स्टेज में वो आत्मा पुरी तरह से गुणों के प्रवाव से मुख दोगे बढ़ फिर भी वो इसी शरीर के अंदर है तो इसी प्रकार जब प्रगतियम करते हैं तो उस प्रकार ऐसा संभव है कि आत्मा का विकास हो रहा है उसके अंदर वो सुभावी गुण जो है वो शरेंडर की वएसे वो उत्तम इस तरके हो गए लेकिन शरीर का जो गुण है वो वैसे के वैसे ही रहे है विशे शुप से जो शरीर के सुभाव के गुण है जिसकी वज़े से समाज में इस शरीर को क्या करना है जो वर्ग है इस्त्री को क्या काम करना है वैसे को क्या काम करना है ये जो गुण है ये भक्ति के प्रभाव से खतम नहीं होते हैं क्योंकि जब तक वक्ति संसार में उसको संसार में कारे करना है न? ठीक है तो इसलिए वो जो जीवन परियंद अगर किसी का सुभाव वैश्य का है वो भक्त बनेगा लेकिन उसका जो इस जगत में संसार करने की जो क्वालिफिकेशन है वो उसकी वही रहेगी तिल दे एंड ओफ लाइफ इन एक्स्ट्रीम केसिस भगवान की इच्छा से ऐसा हो सकता है कि भगवान की सेवा के लिए भगवान उसको कोई और शक्ति प्रदान कर दे विश्वा मित्रमुनी अपनी अध्यात्मिक शक्ति के बल पर वो अपने वर्ण को चेंज करके उन्हों अगर भगवान देना क्या तो छक्त यूदर कशला है जो भी व्यक्ति को कर्म्वल से जो कारे करने इस जगत में कारे करने का सुभा अप्राप्त हुआ है वो यह इस जिवर्म में और पीyonَ बंजाएंगे अरजुनावासे श्र्स इस variations क्या बोला प्रकृति स्वान नियुक्ष से तुम कुछ भी करोगे फिर भी तुमको प्रकृति वो करने के लिए बाधित करेगी तो इसलिए एक भक्त को भी अपने जो प्रारद के अनुसार जो गुण प्राप्त हुएं समाज में कारे करने के लिए उसको वही सुभाव के उसाथ जीव ने तो वह भी उसका एक तरीक थे शुद हो गया है लेकिन इस जगत में अहीं तो कुछ का रहा करना है वहां ऐसको करना है इसलिए वो परोग शुब से वह सब्गाव के संभंदी जो गुण है वह बने रहते उन से वह भग्वान की सेवा करता है इसलिए वरणाश्रम और बगती बिटिमें प्रगति जो इस्तिती दसकि रहतीं कि भक्ती में इस रघ्ञती होने विसके उसका शरीर हमने एकसपेट करता है कि नो زच उनका शरीर क्या क्या होगा और यह हैं अधियातनी जगत में भी तो अलग-णलग इस परिवर्दित हो गयी और वोगा पुरी तरह से कृष्ण की सेव में कर रहे है पुरी चेतना पुरी शुद्ध है तो फिर वह बादब नहीं है लेकिन इस समाज की संधचना रखने के लिए तो वह अलग-अलग रहें गई लेकिन अभी वह प्रभाव नहीं कर रहे है आपना एकाम को ठीक है अब समय हो गया ओके अपने ट्रेंट का मुझा है ट्रेंट इंजन है अलग-दिट में तो आरेटी ऐसे होती है तो अभी समाज में तो अभी स्वास का बाता हुआ है तो हम देखते हैं कि इस तरी हमों समच्छों बना चाहती है लेकिन पुरूस में से गूर नहीं है ज अब स्वास को अध्यों को अद्रन कि पुरूस में से कि नहीं जोंटा ओक पर्फेक्ट नहीं है तो हर बसी को लगता है कि अब डायेटे लिग प्रूत पर दो को अद्रू से और अधिक सव्य हम भगमान से डारेक्ट अनेक्सिन वराने का प्रयास को. तो यह जो अलगने डिब्व है, है, अश्यार्की है, उसमें हो विस्वास मैं भात एंगे, कि जिनके हम अंकर हम अटन बें रहेंगे पति केड़ करदे रहेंगे और गुलू केड़ करदे हैंगे हम पूरी तरह से दहमान से हिए विस्वास निहीं हो पाए इसलिए हम सवतान्च्ब माद सित हmbर तरह क inversion करेंगे तो इसका क्या है या क्योंकि अविश्वास का बाता है तो अविश्वास तो प्रदर नी करना उसके लोगा लेकिन विश्वास करना है तो तो इसलिए हमेशा से यह एक रियालिटी है संसार की की चैत्य गुरू के रूप में भगवान है हिर्दय में इसलिए हमारे भगवान जो हमारी मदद करते हैं चैत्य गुरू के रूप में और शिक्षा गुरू या दिक्षा गुरू के रूप में तो उसी पकार से पती गुरू है लेकिन चैत्य गुरू तो हैं सबके, तो इसलिए उनका रोल तो हमेशा सही है, जब विदी संस्किती थी सब विश्वास करते थे, विश्वसनिये थे, तब भी वो रोल था, अभी भी रोल है, लेकिन अभी क्योंकि चर्मर आ गई है पुरिस्थिती, अविश्वास का माहूल है, और लोग भी अवि सियरिटी है, तो फिर हम जो हैं वो भगवान के द्वारा सही निश्कर्ष पर आ पाएंगे, सही निर्ने ले पाएंगे, सही समझ पाएंगे कि यह रहती ट्रस्ट वर्दी है नहीं है, और जहां पर अंतता अगर हम ऐसी को परिस्थिती में अपने को पा रहे हैं, मान रिज इसलिए को प्रसमाज तो इसलिए ये यालिटी है कि बहुत समय हमारी जो पाएंगे संवन्हо करना होता है, लेकिन उस परिस्तिती में गुरू सभीन करना लेकिन एक और तो उस में क्या तरीका है घजाना वह है दो हमारेकव कर्मफल के कलानी वह कर नहीं है दो यis लिए नहीं तो इसलिए अभी भगवान के शहना गतिले नहीं है अभी गुरु जो है वो पती जो है वो भक्त नहीं है तो लेकिन उनको संद्रक्षन भी एक समाजिक इस्तर पर एक संद्रक्षन की आवशक्ता है तो वो उस इस्तर पर पती की सेवा करें और समाजिक इस्तर पर कारें और वहाँ पर पती से जो आध्यात्मिक शिक्षा जो मिलनी है वो नहीं मिल पाएगी क्योंकि आध्यात्मिक वो खुदी अभक्त हैं उनका समाजिक इस्तर पर सम्मान सेवा हो उससे उनको संदक्षन और जो एक बहुतिक दर्ष्टी से जो सतोगुन प्राप्त होना है वो उनसे प्राप्त होगा उसके लिए उन्हें शरण लेनी पड़ेगी उन्हें इस पकार से उन्हें चैत्य गुरू की शरण लेनी पड़ेगी, उन्हें प्रगति कर सकते हैं तो अंतमे यह सब मार्ग हैं but ultimately अगर यह सब बहुतीक है ना मतलब बहुतीक इसके लिए व्युस्थाइँ चाहिए तो अगर यह बहुतीक व्युस्थाइँ कहीं पर भी अवरोग करती है तो अल्टिमेटली चैटे गुरू है वहाँ पर कोई भी व्यक्ति अगर सेंसिर है वह भखवान को श्रणा करता होना जैसे जैसे तुलाद महारास थे अब उनको कोई गुरू मिलने की कोई संभावना वहाँ पर नहीं थी तो वह एक पत तो हमेशा है कि व्यक्ति के साथ उनक पर लेकिन रास्ता है कोई भी बहुतिक परस्ति रोग नहीं सकती आद्मी को भगवान की पर जाने के लिए हमारे करनफल से जो भी परस्ति हमको प्राप्त हुई है लेकिन फिर वह हमें डिस्क्रिमेट करके यह डिस्क्रिमेशन पावर हमेशा हमारे साथ है अब गुरू सा किसी सामने को चैक करना चाहिए या फिर कम उसकर आता है जब पूरी तरह अशन चाहिए पत्नी पती के प्रती हो या पती है या विक्ती हो कर गुरू की क्योंकि संसर्द साथ साथ चली रहा है विस्वा चली रहा है तो वो स्टेज कवाएगी कि यह है परफेक्ट जिनकी से इनकी इस और मुट इक आड़ी थैंड मतनी कैस में जो पती की शरण लेनी है एक एंगल से समाजिक वह सब उस रहे गई रखिये वह तो चैक करनी की बात निये वह तोग्रोस है हम यह खोर नहीं हम क्या अध्यात्मिक की बात कर रहे है ये नि ले सकते हैं उनके लक्षण क्या होने चाहिए ठीक है वही चीज हमें पालन करनी है जो तस्मात गुरुम प्रपद्येत जिग्या सुष्रेय उत्तमा शाप्दे परेच अनिश्ना अदम बन्मनी उपसमाश्रमा तो वही लक्षण हमें देखने चाहिए उसी के आधार पर हम प हरे किष्ण शेप पालिकी जाइब